अकाल मृत्यू वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का, हर हर महादेव दोस्तों दोस्तों हिंदू धर में सावन के महिने में भगवान शिव की पूजा वर्थ करने का विशेश महतो बताये गया है। सावन के पवित्र दिनों में भगवान शिवकी विदिवधान से पूजा करने से मन की हर मुरात पूरी होती है और विशेश फलो की प्राप्ती होती है। इन दिनों में वर्थ रखने से संतान सुख, धन, निरोगी काया और मनुवांचित जीवन साथ ही प्राप्त होता है। साथ ही दामपत्य जीवन के दोश और अकाल मृत्य जैसे संकट भी दूर हो जाते हैं। हिंदु धर्म के नुसार सावन का महिना बेहदी पवित्र महिना मना जाता है। कोई भी विमारी आपको छू नहीं पाईगी और अकाल मृत्यू जैसे संकट दूर हो जाएंगे साथ ही आपको किसी भी प्रकार का भै नहीं सताएगा साथ ही अगर आप किसी बड़ी परिशानी में पड़े हुए हैं तो वह भी टल जाएगी तो चली दोस्तों चांदते हैं क गाय की सेवा करना भी काफी पूर्णे का काम माना जाता है शास्त्रों के नुसार अगर आप सावन के महीने में सोमवार के दिन गाय को गेहूं से बनी मीठी रोटी खिलाएंगे तो गाय को रोटी खिलाने से घर में सुक्षांती बनी रहती है और हमेशा ईश्वर की कृप का बरस्ती रहती है कोई बूरी बाधा आने से पहले ही टल जाती है इतना ही नहीं जिस घर में गाय की सेवा की जाती है वहां कभी भी कोई परिशानी नहीं भटकती है सावन में अगर आप गाय को मीठी रोटी खिलाएंगे तो इससे आपको ही फाइदा होगा आपको इसका मीठा फल प्राप्त होगा कहते हैं कि अगर आपने भगवान को खुश कर दिया तो समझ दो कि आपको भागे का साथ मिल गया है वैसे भी सावन के इस पावन महिने में शिवजी का अशिरवात प्राप्त करना किसी मोक्ष से कम नहीं होता इसलिए अगर हो सके तो सावन के प आरे चैनल को सब्सक्राइब करें इसे ज्यादा से ज्यादा शेर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूले धन्यवाद